Good morning. आपको बता दें कि DELHI NCR में लॉकडाउन लगा दिया गया है और सीमाओं को एक सप्ताह के लिए सील कर दिया गया है। तो आइए जानते हैं इस संबंध में क्या है लेटेस्ट अपडेट, पूरी जानकारी विस्तार से। लेकिन अगर आप मेरे चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट्स, नई नई जानकारियाँ आपको लगातार मिलती रहें। और दूसरी बात, मेरे दूसरे चैनल भविष्य दर्शन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। DELHI NCR में एक बार फिर लॉकडाउन लागू कर दिया गया है। इस कारण अगले वीकेंड तक नोएडा को बंद रखा गया है। साथ ही हरियाणा सरकार की तरफ से गुड़गांव को लेकर लॉकडाउन नहीं लगाया गया है, लेकिन स्वास्थ्य विभाग का मानना है कि सरकार को गुड़गांव में लॉकडाउन लगा देना चाहिए। इसी के साथ अब दिल्ली नोएडा गुड़गांव, दिल्ली नोएडा गुड़गांव सीमा पर फिर से तनाव में वृद्धि देखने को मिल रही है, क्योंकि दिल्ली नोएडा बॉर्डर को सील कर दिया गया है और गुड़गांव सीमा किसी भी वक्त सील की जा सकती है। आपको बता दें कि दिल्ली से सटे हरियाणा के तीन जिलों गुड़गांव, सोनीपत और झज्जर में कोरोना संक्रमण के सबसे ज़्यादा मामले देखने को मिल रहे हैं। तो चलिए जान लेते हैं पूरी खबर। तो आपको बता दें कि नोएडा, गाजियाबाद व उत्तर प्रदेश के कई जगहों पर इस सप्ताह के अंत तक लॉकडाउन लगाया गया है। किसी भी सार्वजनिक परिवहन के यातायात पर रोक लगा दी गई है। सिर्फ ज़रूरी कामों के लिए यातायात का लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। बता दें कि दिल्ली गाजियाबाद और दिल्ली नोएडा बॉर्डर दोनों ही सीमाओं को सील किया जा चुका है और साथ ही नोएडा प्रशासन द्वारा किसी को भी सप्ताह के अंत तक के लिए पास जारी नहीं किया जा रहा है। तो इसलिए अगर आपको इन बॉर्डर्स के पार जाना है तो फ़िलहाल के लिए जो है जाने की कोई भी परमिशन नहीं है, इसलिए अपने घरों में ही रह कर रहें और संभव हो तो वर्क फ्रॉम होम करें, क्योंकि सीमाओं को सील किया जा चुका है। तो ये थी लेटेस्ट अपडेट। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी को इसकी जानकारी मिल जाए। Okay, thank you.